आज के पाठ का विषय है अंधा युग, मिथक और आधुनिकता। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप जान सकेंगे कि अंधा युग काव्य नाटक की कथा वस्तु क्या है, अंधा युग नाटक की मिथकीय चेतना के स्वरूप को कैसे समझा जाए, अंधा युग में गुम्फित आधुनिक चेतना के तत्वों की पहचान कर सकेंगे, अंधा युग नाटक के माध्यम से आधुनिक युग की जटिल परिस्थितियों, विसंगतियों और मनस्थितियों का विश्लेषण कर सकेंगे। धर्मवीर भारती स्वातंत्र्योत्तर भारत के महत्वपूर्ण रचनाकार हैं। वे एक महत्वपूर्ण कवि, उपन्यासकार, कहानीकार और नाटककार हैं। उनकी रचनात्मक क्रियाशीलता का दौर हिंदी में प्रयोगवाद और नई कविता का समय है। सन उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित अंधा युग हिंदी साहित्य का अत्यंत महत्वपूर्ण काव्य नाटक सिद्ध हुआ। नाटक के क्षेत्र में यह एक नूतन प्रयोग था। इसके प्रकाशित होते ही अनेक पत्र पत्रिकाओं में इस पर टिप्पणियां की गईं। किसी ने इसे खंड काव्य माना, किसी ने दृश्य काव्य। यह काव्य नाटक पांच अंकों में विभाजित है। अंधा युग महाभारत के युद्ध की पृष्ठभूमि पर आधारित है। इसकी कथा में महाभारत के युद्ध के अंतिम दिनों के दृश्य हैं। इसमें महाभारत के उत्तरार्ध की घटनाओं की पृष्ठभूमि पर आधुनिक विकलांग और कुरूप युग की ध्वंसोन्मुख संस्कृति का चित्र खींचा गया है। दो विश्व युद्धों का दुनिया पर विनाशकारी प्रभाव पड़ा था। इस परिप्रेक्ष्य में जब हम अंधा युग का अध्ययन करते हैं तो लगता है कि धर्मवीर भारती ने पौराणिक कथा के माध्यम से आधुनिक भावबोध को व्यक्त करने का प्रयास किया है। द्वितीय विश्व युद्ध से उत्पन्न मानवीय विघटन, मूल्यह्रास और सांस्कृतिक संकट की जो स्थिति उत्पन्न हुई, उससे आधुनिक मनुष्य व्यक्तित्ववादी, अहमवादी, अनास्थामय, निराशा और भावना से विचलित हो गया। युद्ध की विभीषिका का प्रभाव नागासाकी और हिरोशिमा में प्रत्यक्ष देखा जा सकता है और अप्रत्यक्ष रूप से जापान की लाखों लावारिस संतानों और उनकी विकलांगता में देखा जा सकता है। महाभारत काल की पृष्ठभूमि को लेकर युद्ध से उत्पन्न विकृतियों, विसंगतियों, छलना, संत्रास, घुटन, अंधेपन को जिस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध से उत्पन्न आधुनिक यंत्रणा से जोड़ा गया और मनुष्य के अकेलेपन, उसके टूटने बिखरने की गाथा को सांकेतिक ढंग से बहुत ही गहरी आंतरिक यातना के प्रसंग में उभारा गया है।
युद्धोपरांत विजय श्री, पराजित आस्थाएँ, खंडित व्यक्तित्व आदि के रंगों वाला चित्र हमारे मानस पटल पर अंकित हो जाता है। इस काव्य नाटक का अनेक बार सफल मंचन भी हुआ है। तीव्र अनुभूतियों की सघन संवेदना पाठक या दर्शक में सारी युद्ध का साक्षात्कार करा जाती है। देखते ही देखते एक पूरा युग हमारे सामने से गुजर जाता है। नाटकीय संवेदना, कार्य व्यापार की उत्तेजना और चिंतन की सूक्ष्मता घनीभूत हो उठती है। अपनी प्रस्तुति में यह किसी एक व्यक्ति, देश या काल की न रहकर व्यापकता में किसी भी उस युग, देश की और व्यक्ति से संबंध हो जाती है जिसने युद्धकालीन संकट भोगा हो। संवेदना की व्यापकता में कथा पात्र भिन्न लगने लगते हैं और समग्र प्रभाव की तीक्ष्णता में कुछ ऐसे चिरंतन प्रश्न उभरते हैं जिसे युद्धकालीन और युद्धोपरांत की सभ्यता और संस्कृति भोगती है। यह रक्तपात अब कब समाप्त होना है, यह अजब युद्ध है, नहीं किसी की भी जय, दोनों पक्षों को खोना ही खोना है। अंधायुग का कथानक महाभारत के अंतिम दिन के युद्ध और उसके बाद की घटनाओं परिणामों से संबद्ध है। स्थापना, अंतराल और समापन के अतिरिक्त इसके पाँच अंक हैं। स्थापना में नेपथ्य से उद्घोषणा के द्वारा वर्ण विषय का संकेत होता है कि जिस युग का वर्णन इस कृति में है उसमें धर्म और अर्थ का पतन होगा, शासक स्वार्थी और लालची होंगे, जनता गहरी गुफाओं में छिपकर दिन काटने को विवश होगी। पहले अंक में कौरव नगरी का चित्रण है। महाभारत के युद्ध में सत्रह दिनों तक मर्यादा छिन्न भिन्न हो गई थी। मर्यादा को कौरव और पांडव दोनों ने तोड़ा था। युद्ध में विजय किसी को नहीं मिली, खोना दोनों पक्षों को पड़ा। सिंहासन अंधों से सुशोभित था। विवेक की पराजय और अविवेक की विजय हुई। कौरव नगरी में विदुर का प्रवेश होता है। संजय ने नया समाचार नहीं दिया है। दुख, जिज्ञासा, आशंका के माहौल में विदुर, धृतराष्ट्र और गांधारी के बीच संवाद होता है। गांधारी विदुर से असहमत होते हुए कृष्ण पर मर्यादा को बार-बार तोड़ने का आरोप लगाती है। कृष्ण ने जब चाहा मर्यादा को अपने हित में बदल दिया। एक वृद्ध याचक का प्रवेश होता है जिसने ज्योतिषी के रूप में कौरवों के विजय की घोषणा की थी। वह क्षमा याचना करते हुए इसके लिए कृष्ण को दोषी ठहराता है। दूसरे अंक का शीर्षक है प्रभु का उदय। संजय अंतिम युद्ध में दुर्योधन की पराजय का समाचार लेकर हस्तिनापुर जाते हैं। कृतवर्मा, कृपाचार्य और अश्वत्थामा जीवित बचे हैं। दुर्योधन की पराजय को अश्वत्थामा स्वीकार न कर सका। उसने अपना धनुष तोड़ दिया और वन की ओर चला गया, लेकिन वह यह भूल नहीं पा रहा है कि युधिष्ठिर की इस अर्धसत्य घोषणा से कि अश्वत्थामा मारा गया। उसके पिता द्रोण की हत्या हुई। युधिष्ठिर के अर्धसत्य ने अश्वत्थामा को पशु बना दिया, जो क्रूर, अंध और बर्बर था। उसने निश्चय कर लिया कि उसके जीवन का लक्ष्य केवल वध होगा। इसी मनोग्रंथ से वह युद्ध वृद्ध याचक की हत्या कर देता है।
तीसरा अंक है अश्वत्थामा का अर्धसत्य। कौरव नगरी में युयुत्सु का प्रवेश होता है। वह धृतराष्ट्र का पुत्र था, जो सत्य और धर्म की रक्षा के नाम पर पांडवों के पक्ष में लड़ा था। वह कौरव नगरी में तिरस्कृत होता है। वह इस निष्कर्ष पर पहुँचता है कि पक्ष चाहे सत्य का हो अथवा सत्य का, अंतिम परिणति में दोनों ही जर्जर करते हैं। उधर बलराम कृष्ण से कहते हैं कि दुर्योधन का वध करने में भीम ने अन्याय किया है। बलराम कृष्ण को मर्यादाहीन और कूट बुद्धि कहते हुए घोषणा करते हैं कि पांडव भी अधर्म से मारे जाएँगे। बलराम की यह बात अश्वत्थामा सुन लेता है और पांडव वंश को निर्मूल करने का संकल्प लेता है। वह घायल दुर्योधन के पास जाता है और दुर्योधन घोषित करता है। दुर्योधन की रखवाली करते समय रात में अश्वत्थामा यह देखता है कि एक सोए हुए कौवे पर आक्रमण कर उल्लू उसकी हत्या कर देता है। उसे प्रतिरोध का रास्ता दिखा जाता है और वह अर्धरात्रि में सोए हुए पांडवों की हत्या करने के उद्देश्य से चल देता है। चौथे अंक में अश्वत्थामा पांडव शिविर में पहुँच गया और धृष्टद्युम्न की हत्या कर दी। धृष्टद्युम्न ने निहत्थे द्रोण की हत्या की थी। शतानीक शिखर्ण के साथ पांडव शिविर में अनेक वीरों को मार डाला। यह खबर सुनकर गांधारी प्रसन्न होती है। दुर्योधन की मृत्यु पर अश्वत्थामा ने प्रतिज्ञा की कि जिस प्रकार कृष्ण ने गांधारी को पुत्रहीन कर दिया है, उसी तरह वह भी उत्तरा को पुत्रहीन कर देगा। अर्जुन ने अश्वत्थामा पर अग्निबाण छोड़ा। प्रत्युत्तर में अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र फेंक दिया। व्यास ने आकाशवाणी कर ब्रह्मास्त्र के भयावह परिणामों से चेताया। प्रत्युत्तर में अर्जुन ने भी ब्रह्मास्त्र फेंक दिया। व्यास के समझाने पर अश्वत्थामा ने कहा कि यह अचूक अस्त्र उत्तरा के गर्भ पर गिरेगा, लेकिन वापस नहीं होगा। कृष्ण ने अश्वत्थामा को शिशु हत्या का शाप दिया। अश्वत्थामा वन में चला गया, लेकिन उसके शरीर पर घिनौना कोढ़ फूट गया। विशुद्ध होकर गांधारी ने कृष्ण को शाप दिया कि तुम्हारा वंश भी इसी प्रकार पागल कुत्तों की भांति एक दूसरे को काट खाएगा। प्रभु होकर भी तुम एक पशु की तरह व्याध के हाथों मारे जाओगे। पांचवें अंक का शीर्षक है विजय एक क्रमिक आत्महत्या। युधिष्ठिर का राज्याभिषेक हुआ, किंतु कौरव नगरी अपनी विगत शोभा न पा सकी। सभी प्राणी की अपनी कमजोरियाँ थीं। भीम आए दिन युयुत्सु को अपमानित कर देते थे। युयुत्सु ने आत्महत्या कर ली। धृतराष्ट्र, गांधारी, कुंती और संजय वन में चले गए। भीषण दावाग्नि में उनकी मृत्यु हो गई। यादव कुल में कलह बढ़ गया। युधिष्ठिर हिमालय के शिखरों में जाकर शरीर को गला डालने की इच्छा प्रकट करते हैं। नाटक के समापन दृश्य में कृष्ण के पांव को मृग का शरीर समझकर एक व्याध ने तीर मारकर उनकी हत्या कर दी। प्रभु के प्रस्थान के साथ कलयुग ने इस धरती पर कदम रखा। कृष्ण की दशा अश्वत्थामा जैसी हो गई। अश्वत्थामा की अनास्था आस्था में बदल जाती है। अश्वत्थामा स्वीकार करता है कि मेरे भीतर अंधा युग प्रवेश कर गया था और उसी कारण मुझमें प्रतिहिंसा जागृत हो उठी थी। युद्ध सवाल करता है कि मानव भविष्य का क्या होगा। व्यास ने प्रभु के हवाले से उत्तर दिया कि जब तक प्रभु जीवित थे उन, उन्होंने सबका दायित्व निभाया।
अब वह दायित्व सबका है। उस दायित्व को स्वीकार करके ही मानव भविष्य सुरक्षित रहेगा। इसी के साथ कथा वस्तु समाप्त हो जाती है। अंधायुग मिथक पर आधारित है, लेकिन इसमें आधुनिकता के सूत्र जगह जगह बिखरे पड़े हैं। आगे अंधायुग के भीतर मिथक और आधुनिकता पर अलग अलग विस्तार से विचार कर सकते हैं। मिथ में का प्रत्यय जोड़कर हिंदी में मिथक शब्द की निर्मिति एवं उसके प्रयोग का श्रेय आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को दिया जाता है। संस्कृत में मिथ शब्द का आशय अलौकिकता का पुट लिए हुए लोकानुभूत बनाने वाली कथा से है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के शब्दों में आदि मानव के चित्र में संचित अनेक अनुभूतियाँ मिथक के रूप में प्रकट होने के लिए व्याकुल रहती हैं। मिथक वस्तुतः उस सामूहिक मानव की भाव निर्मात्री शक्ति की अभिव्यक्ति है, जिसे कुछ मनोविज्ञानी आर्किटाइपल इमेज आद्य बिंब कहकर संतोष कर लेते हैं। माना जा सकता है कि इतिहास, पुराणों और अन्य आदि काव्य ग्रंथों में प्रस्तुत कथाएँ काल विशेष में यथार्थ रही होंगी, फिर धीरे धीरे रूढ़ होकर प्रतीक बनी। डॉक्टर श्यामाचरण दुबे स्वीकार करते हैं कि पौराणिक मिथकों और प्रतीकों में घनिष्ठ संबंध होता है। डॉक्टर नगेंद्र मिथक का अर्थ ऐसी परंपरागत कथा से लेते हैं जिसका संबंध अति प्राकृतिक घटनाओं और भावों से होता है। अंधायुग की कथावस्तु मिथक पर आधारित है। इसकी कथावस्तु महाभारत से संबद्ध है। महाभारत की कथा ख्यात है और मिथकों से भरपूर है। अंधायुग की कथा वहीं से ली गई है। इस संदर्भ में नाटककार धर्मवीर भारती निर्देश में स्पष्ट रूप से स्वीकार करते हैं कि इस दृश्य काव्य में जिस समस्याओं को उठाया गया है, उनके सफल निर्वाह के लिए महाभारत के उत्तरार्ध की घटनाओं का आश्रय ग्रहण किया गया है। अधिकतर कथावस्तु प्रख्यात है, केवल कुछ ही तत्व उत्पाद्य हैं, कुछ स्वकल्पित पात्र और कुछ स्वकल्पित घटनाएँ। स्पष्ट है कि अंधायुग का मूल कथानक प्रख्यात और पौराणिक है। आलोचना के लिए मिथक माना जाता है। विदित है कि श्री कृष्ण, धृतराष्ट्र, गांधारी, युधिष्ठिर, विदुर, अश्वत्थामा, कृतवर्मा, कृपाचार्य, युत्सु, व्यास और बलराम महाभारत में स्पष्ट रूप से वर्णित है। ये पात्र अंधायुग में भी हैं। यह भी महाभारत में उल्लिखित है कि कौरव नरेश धृतराष्ट्र अंधे थे। धृतराष्ट्र की पत्नी गांधारी ने दृष्टि रहते हुए भी अपनी आँखों पर आजीवन पट्टी बाँध ली थी। व्यास ने संजय को दिव्य दृष्टि प्रदान की थी। द्रोणाचार्य युधिष्ठिर के द्वारा प्रयुक्त अर्धसत्य के शिकार हुए थे। भीम ने कृष्ण के संकेत पर दुर्योधन पर वार किया था। कृपाचार्य और कृतवर्मा के साथ वन में पड़े हुए अश्वत्थामा ने एक उल्लू के द्वारा सोए हुए कौवों की हत्या देखकर पांडवों की हत्या करने की प्रेरणा पाई। उसने सोते हुए पांडव वीरों को उसी तरह मार डाला। अर्जुन ने प्रतिशोध लेने के लिए अश्वत्थामा पर आक्रमण किया। अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया। कृष्ण ने अश्वत्थामा को अभिशाप दिया और उसे कोढ़ी बना दिया।
कृष्ण ने अश्वत्थामा से उसकी मणि भी ले ली। इस मिथकी कथा को धर्मवीर भारती ने युगानुरूप परिवर्तित रूप में प्रस्तुत किया है। उन्होंने मूल कथानक के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं की। युगानुरूप सांचे में ढालने के लिए उसमें आधुनिकता का समावेश कर दिया। अंधायुग में धर्मवीर भारती ने मूल मिथकी कथानक को सुरक्षित रखते हुए उन घटनाओं और चरित्रों को प्रतीकात्मक बना दिया। महाभारत में उल्लिखित चरित्रों के अलावा अंधायुग में केवल दो प्रहरी और एक भविष्यवक्ता वृद्ध याचक नामक पात्र आए हैं। ये पूरी तरह कल्पित हैं। इनसे संबंधित सभी घटनाएँ भी कल्पित हैं। धर्मवीर भारती के शब्दों में दो प्रहरी जो घटनाओं और स्थितियों पर अपनी व्याख्याएँ देते चलते हैं, बहुत कुछ ग्रीक कोरस के निम्न वर्ग के पात्रों की भांति हैं, किंतु उनका अपना प्रतीकात्मक महत्व भी है। कृष्ण के वधकर्ता का नाम जरा था, ऐसा भागवत में भी मिलता है। लेखक ने उसे वृद्ध याचक की प्रेत काया मान लिया। धर्मवीर भारती ने अंधायुग में बाह्य घटनाओं, परिस्थितियों और पात्रों में अधिक छेड़छाड़ नहीं की है। इनका स्वरूप अधिकांशतः मिथकीय है, लेकिन धर्मवीर भारती का उद्देश्य पुनः कथा प्रस्तुत करना नहीं है। उन्होंने पात्रों की परिस्थितियों को नए ढंग से रचा है। पात्रों की मनस्थितियों का चित्रण जहाँ एक तरफ़ उन्हें मिथकी बनाए रखता है, वहीं दूसरी तरफ़ उन्हें प्रतीकात्मक स्वरूप प्रदान करते हुए आधुनिक भी बना देता है। इस संदर्भ में एक समीक्षा पुस्तक में अंधायुग के बारे में की गई धर्म भारती की टिप्पणी प्रासंगिक है। बाह्य घटनाओं की अपेक्षा साहित्यकार का ध्यान सामाजिक व्यवस्था द्वारा उद्भूत जटिल सृजनात्मक स्थितियों, उनमें उत्पन्न होने वाली विषमताओं, विकृतियों तथा असंतुलन पर केंद्रित रहता है और वह उन्हीं का परिहार एवं परिष्कार करता है। कभी वह उसके लिए तात्कालिक नाम स्थिति और पृष्ठभूमि ग्रहण करता है, कभी वह उसी को पौराणिक और काल्पनिक देशकाल और पात्रों के माध्यम से अभिव्यक्त करता है। कभी वह उसके लिए प्रस्तुत प्रतीकों और संकेतों का आश्रय लेता है। साहित्यकार अपने स्तर पर अपने ढंग से संस्कृति की विराट प्रक्रिया में योग देता है। निसंदेह अंधायुग इसका प्रमाण है। धर्मवीर भारती ने अंधायुग काव्य नाटक के माध्यम से मिथकी कथा पर आधारित आधुनिक संवेदना के तारों को झकझोरने का कार्य कर अपने तरीके से भावी सभ्यता के निर्माण का संकेत कर संस्कृति के विकास की प्रक्रिया में योग दिया है। धर्मवीर भारती हिंदी साहित्य में अपनी अभिव्यक्ति और भावबोध में सर्वथा नए रहे हैं। आधुनिकता के संदर्भ में उन्होंने नित नए प्रतिमानों की खोज की। ऐतिहासिक, सामाजिक एवं आधुनिक समस्याओं को उन्होंने अपने लेखन में अभिव्यक्त किया है। अंधायुग काव्य नाटक में धर्मवीर भारती ने महाभारत के कुछ कटु कथा प्रसंगों में समकालीन यथार्थ के जो चित्र खींचे हैं, वे आधुनिक संदर्भों के अधिक अनुकूल हैं।
उन्होंने एक पौराणिक घटना को जिस नाटकीय कौशल से आधुनिक संदर्भों में व्यक्त किया है, वह हिंदी नाट्य साहित्य में एक क्रांतिकारी परिवर्तन है। पुराण प्रसिद्ध कथा को युगानुरूप सांचे में ढालने के लिए नाटककार ने मूल कथानक को सुरक्षित रखते हुए घटनाओं और पात्रों को प्रतीकात्मक स्वरूप प्रदान कर उसमें आधुनिकता का समावेश कर दिया। द्वितीय विश्व युद्ध की विभीषिका और विकृत परिवेश का प्रभाव दुनिया के साहित्य पर पड़ा। पाश्चात्य साहित्य पर यह प्रभाव पहले पड़ा। यह एक संकटपूर्ण स्थिति थी। संकट बोध से मानव जीवन अनियमित और विघटित परिलक्षित हो रहा था। इसी विघटन की कथा को धर्मवीर भारती अंधायुग में प्रतीकात्मक ढंग से व्यक्त करते हैं और विघटन के ऊपर मानव मूल्य की स्थापना करना चाहते हैं। नाटक का नाम ही प्रतीकात्मक है। धर्मवीर भारती के अनुसार लगभग समस्त पाश्चात्य साहित्य में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद जो साहित्य आया, उसमें उसी विशद निराशा, दुश्चिंता, बेचैनी की प्रतिध्वनि मिलती है जो अंधायुग की पंक्तियों में है। पश्चिम ने यह अनुभव कर लिया था कि वह एक ऐसे बिंदु पर पहुँच गया है जिसके आगे अंधेरा है, अनिश्चय है, दिग्भ्रम है। लगभग यही स्थिति भारत की भी। यहाँ भी राजनीतिक संकट था। इन्हीं सब कारणों और परिस्थितियों को प्रतीक मानकर अंधायुग की सृष्टि हुई। अंधायुग की उद्घोषणा में यह स्पष्ट है, युद्धोपरांत वह अंधायुग अवतरित हुआ जिसमें स्थितियाँ, मनोवृत्तियाँ, आत्माएँ सब विकृत हैं। बर्ट्रेंड रसेल ने घोषणा की थी कि आधुनिक विश्व में हम उस जाति के मध्य में हैं जो मानवीय कुशलता को साधन मानकर मानवीय पाश्विकता को अपना सहाय मानती है। डॉक्टर धर्मवीर भारती के अनुसार दो महायुद्धों ने एक विघटन की स्थिति समाज में ला दी है और इसके कारण मनुष्य एक विचित्र शून्यता में परिवर्तित हो गया है। परिणाम यह था कि हम सारे मूल्यों का अवमूल्यन कर पाते हैं, एक विराट अराजकता, एक घातक अंधकार में शून्य। मूल्यों के इस विघटन ने कैंसर की तरह मानवीयता को अंदर से खोखला बनाना शुरू किया। इसके पहले कि विज्ञान और दर्शन इस संकट का अनुभव करते, साहित्य ने इस संकट का एहसास करा लिया था। भारती के अनुसार एक ओर विराट विघटन है, दूसरी ओर नए मूल्य बोध का उदय। इन दोनों के तनाव के बीच जो साहित्य लिखा गया उसे हम आधुनिक साहित्य कहते हैं। परमाणु युग में क्षण क्षण युद्ध की आशंका मनुष्य को भयभीत कर रही थी। एक अणुबम समस्त सृष्टि का विनाश कर सकता है। अंधा युग में अश्वत्थामा के ब्रह्मास्त्र प्रक्षेपण के बाद व्यास द्वारा उठाया गया है, यदि ब्रह्मास्त्र गिरा तो आगे आने वाली सदियों तक पृथ्वी पर दसमय वनस्पति नहीं होगी। शिशु होंगे पैदा विकलांग और कुंठाग्रस्त, सारी मनुष्य जाति बौनी हो जाएगी।
अर्जुन द्वारा ब्रह्मास्त्र फेंकने पर धर्मवीर भारती अंधायुग में व्यास के माध्यम से मानो आधुनिक विश्व की दो बड़ी शक्तियों को चेतावनी देते हुए कहते हैं, ये दोनों ब्रह्मास्त्र अभी नभ में टकराएँगे, सूरज बुझ जाएगा, धरा बंजर हो जाएगी। युद्धोपरांत युद्ध की भयावहता और दुष्परिणामों का चित्रण युद्ध के प्रति जुगुप्सा पैदा करता है। साम्राज्यवादी शक्तियाँ तटस्थ राष्ट्रों को अपना दुश्मन मान रही थी। अंधा युग में संजय की तटस्थता भारत की तटस्थता बन जाती है। अश्वत्थामा साम्राज्यवादी शक्तियों का प्रतीक हो जाता है। वह संजय को मारने की कोशिश करता है। साम्राज्यवादी शक्तियाँ तटस्थ राष्ट्रों का गला घोंट देना चाहती थीं। यह समस्या आधुनिक युग की वैश्विक समस्या थी। अंधा युग में इसे अश्वत्थामा के मुँह से कहा गया है। यह तटस्थ शब्द है मेरे लिए अर्थहीन, सुन लो यह घोषणा, इस अंधे बर्बर पशु की पक्ष में नहीं है जो मेरे, वह शत्रु है। अश्वत्थामा इस नाटक में एक अनास्थावादी व्यक्ति के रूप में चित्रित हुआ है। वह साहित्यिक क्षेत्र में नीरसे, ज्यां-पाल सार्त्र, किर्केगार्ड और आंद्रे बेंत्रो के मानव का प्रतीक है। राजनीतिक क्षेत्र में वह अस्त्रवादी युद्ध लिटसुओं का प्रतीक है। एक तरह से वह नाजीवाद और फांसीवाद का प्रतीक है। वह नास्तिक, अस्तित्ववादी और हिंसक पूंजीवादी पार्श्विकता का प्रतीक है। वह प्रतिहिंसा में विवेक खो बैठता है और अपना लक्ष्य केवल वध घोषित करता है। अपनी अनास्थावादिता और मर्यादाहीनता के कारण वह शिशु भविष्य की भी हत्या करने के लिए ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करता है। अश्वत्थामा महाभारत के एक पात्र से अधिक आधुनिक विश्व के अध्यकालीन दौर का पात्र लगता है। इसी तरह गांधारी और धृतराष्ट्र अविवेकी और स्वार्थंधकार में डूबे शासकों के प्रतीक हैं। धृतराष्ट्र की शासक संस्कृति जन्मांध है, जिसने मर्यादा की विगलित कर दिया है। गांधारी स्वार्थनी है, वह आँख रहते हुए अंधी बनी हुई है। अश्वत्थामा द्वारा उत्तरा के गर्भ पर ब्रह्मास्त्र फेंकने पर वे प्रसन्न होते हैं। मानव सभ्यता का इससे ज़्यादा पतन और क्या हो सकता है? अंधा युग में अश्वत्थामा के बाद सबसे महत्वपूर्ण पात्र है युत्सु। उसने सत्य और धर्म का साथ देने के लिए कौरवों को छोड़कर पांडवों का साथ दिया था। अंतिम समय में उसे अपमान और तिरस्कार मिलता है, वह आत्महत्या कर लेता है। वह आधुनिक बौद्धिक वर्ग का प्रतीक है, जो अन्यायी और दुराचारी शासन के खिलाफ सत्य की प्रतिष्ठा के लिए लड़ता है, लेकिन उसे अपमान सहना पड़ता है। जिनके लिए लड़ता है, वे भी उसका अपमान करते हैं। भीम उसी नख शासन की दर्प भावना के प्रतीक हैं। युस की परिणति अत्यंत महत्वपूर्ण है।
अंतिम परिणत में दोनों जर्जर करते हैं, पक्ष चाहे सत्य का हो अथवा असत्य का। युत्स की आस्था आधुनिक बौद्धिक मनुष्य की आस्था की तरह क्रमशः अनास्था में परिवर्तित होती जाती है। यह तब होता है जब असत्य और अन्याय की पोषक सत्ता के विरुद्ध बौद्धिक वर्ग सत्य का पक्ष लेता है। फिर भी उसे प्रताड़ना मिलती है तो उसकी आस्था डगमगा जाती है। वह किसी को स्नेह और दया भी देना चाहता है तो कोई उसे स्वीकार नहीं करता। विदुर अंधायुग के महत्वपूर्ण पात्र हैं। वे आधुनिक युग की गांधीवादी विचारधारा के प्रतिनिधि नजर आते हैं। विदुर की नीतियां सत्य, विवेक, धर्म, न्याय और मर्यादा की पक्षधर हैं, लेकिन परिस्थितियां असाधारण हैं। असाधारण परिस्थितियों में उनकी नीतियां अनुपयोगी और निष्प्रभावी सिद्ध हो रही हैं। इतिहास गवाह है कि गांधीवादी नीतियां समूची मानवता के कल्याण के लिए कितनी श्रेयस्कर थीं, लेकिन युगीन परिस्थितियों को अपने अनुरूप ढाल नहीं सकी। विदुर का यह कथन और आत्मस्वीकृति द्रष्टव्य है। पर मेरी नीति साधारण स्तर की है और युग की सारी स्थितियां असाधारण है। स्वर संशयग्रस्त है। संशय आधुनिक मनुष्य का लक्षण है। हम देखते हैं कि निराला की राम की शक्ति पूजा कविता में प्रभु राम को भी संशय होता है। हिला रहा फिर फिर संशय, यह संशय राम को भी आधुनिक मनुष्य का प्रतिनिधि बना देता है। युधिष्ठिर उन राजनीतिक शासकों के प्रतीक हैं जो झूठ बोलकर गलत तरीके से सत्ता तो प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन शासन चलाना नहीं जानते। युद्ध का अपमान करने वाला गूंगा सैनिक युद्ध विकलांगों का प्रतीक है, जो युद्ध की विभीषिका के शिकार होते हैं। व्यास मानव कल्याण में आस्था रखने वाले, शांति चाहने वाले व्यक्तियों के प्रतीक हैं। शिशुवध मानव भविष्य की हत्या का प्रतीक है। संजय उस तटस्थता के प्रतीक हैं जो आलोचना करने में असमर्थ है। वृद्ध याचक लेखकीय उद्देश्य का प्रतीक बन जाता है। धर्मवीर भारती ने वृद्ध याचक के माध्यम से अपने विचारों का प्रतिपादन करते हैं। नियति नहीं है पूर्व निर्धारित, उसको हर क्षण मानव निर्णय बनाता मिटाता है। केवल कर्म सत्य है, वर्तमान से स्वतंत्र कोई भविष्य नहीं। अंधा युग में दो प्रहरी सामान्य जनता की दास वृत्ति के प्रतीक आदि हैं। आधुनिक शासन में भी जनता जिस तरह पिस रही है वे इसके प्रमाण हैं। हम जैसे पहले थे वैसे ही अब भी हैं, शासक बदले स्थितियां बिल्कुल वैसी हैं। कृष्ण मानव मूल्यों के प्रतिनिधि हैं। मानव मूल्यों की प्रतिष्ठा से ही मानव भविष्य सुरक्षित और सुखी हो सकता है। शस्त्रीकरण की समस्या आज की भी बड़ी समस्या है। विश्व को शक्तिशाली देशों द्वारा लगातार बढ़ाई जा रही सैन्य शक्ति और शस्त्रीकरण ने मानव अस्तित्व को खतरे में डाल दिया है। युद्ध हो या न हो, शांति काल में भी ये शस्त्र हानिकारक हैं। अंधा युग में इस खतरे की तरफ स्पष्ट संकेत किया गया है। युद्ध हो या शांति हो, रक्तपात होता है। अस्त्र रहेंगे तो आएंगे ही। अब तक वे अस्त्र दूसरों के लिए उठाने थे, अब वे अपने ही विरुद्ध काम आएंगे।
आज भी विश्व में निशस्त्रीकरण की नितांत आवश्यकता है। मानव जीवन आज भी खतरे में है। धर्मवीर भारती ने निरंतर और शाश्वत समस्या को उठाकर आधुनिक विश्व में मानव कल्याण और उसके सुखद भविष्य के लिए एक दृष्टि दी है। इन समस्याओं का समाधान करना होगा। मानव जीवन और भविष्य को सुरक्षित करना है तो कुछ करना होगा। धर्मवीर भारती की पुकार है, क्या कोई सुनेगा जो अंधा नहीं है और विकृत नहीं है और मानव भविष्य को बचाएगा? इसके माध्यम से धर्मवीर भारती समूचे विश्व की मनीषा का ध्यान अपनी ओर खींचते हैं। इसी में समस्याओं का समाधान निहित है। कहना गलत नहीं होगा कि अंधायुग के सभी पात्रों ने मिथकीय स्वरूप में होते हुए भी आधुनिक विश्व में युद्धजन्य विभीषिका, विघटन, संत्रास, मानवीय पशुत्व के दौर में कर्मवाद और मानव मूल्यों को प्रतिष्ठित करने का सफल प्रयास किया है। अंधायुग की कथा जितनी मिथकीय है, उसकी चेतना उतनी ही आधुनिक। निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं कि अंधायुग स्वातंत्र्योत्तर हिंदी साहित्य का अत्यंत महत्वपूर्ण काव्य नाटक है। अंधायुग की कथावस्तु महाभारत के अंतिम दिनों के युद्ध पर आधारित है। अंधायुग की कथा और उसके पात्र मूलतः मिथक पर आधारित है। अंधायुग की मूल चेतना आधुनिक है। इसमें द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत विश्व में आए विघटन मानव मूल्यों के ह्रास का चित्रण है।